नमस्कार। भारत सीमा पार से होने वाले किसी भी आतंकवादी कृत्य का जवाब देने के लिए प्रतिबद्ध है। क्योंकि आतंकवादी किसी नियम को नहीं मानते, वह किसी नियम का पालन नहीं करते हैं, तो उन पर लगाम लगाने की कार्रवाई को नियमों में कैसे कोई बांध सकता है। आतंकवादियों को जवाब देने में देश के पास कोई नियम नहीं हो सकता है। एक बार फिर pakistan को आतंकवाद के मुद्दे पर घेरते हुए विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम Jaishankar ने शुक्रवार को पुणे में एक कार्यक्रम में उक्त टिप्पणी की। अपनी बात को स्पष्ट रूप से रखने के लिए विख्यात और देश हो या विदेश, बिना लाग लपेट के बोलना जिनकी आदत है, ऐसे विदेश मंत्री डॉक्टर Jaishankar ने pakistan पर आतंकवाद की फैक्ट्री चलाने के लिए जमकर हल्ला बोला। भारत क्यों मायने रखता है, युवाओं के लिए अवसर और वैश्विक परिदृश्य में भागीदारी विषय पर आयोजित एक कार्यक्रम में युवाओं के साथ बातचीत करते हुए उन्होंने पूछा कि अगर अब इसी तरह का हमला होता है और कोई इस पर प्रतिक्रिया नहीं देता है तो आगे ऐसे हमलों को कैसे रोका जा सकता है। उन्होंने 2008 में 26/11 के मुंबई आतंकवादी हमलों को लेकर संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन UPA सरकार पर हमला करते हुए कहा कि सरकारी स्तर पर बहुत विचार विमर्श के बाद भी उस समय कुछ भी सार्थक परिणाम नहीं निकला, क्योंकि यह माना गया कि pakistan पर हमला करने की कीमत उस पर हमला न करने से अधिक होगी। विदेश मंत्री Jaishankar ने यह भी कहा कि 2014 के बाद से देश की विदेश नीति में बदलाव आया है और आतंकवाद से इसी तरह से निपटा जाता है। उनसे जब उन देशों के बारे में पूछा गया जिनके साथ भारत को संबंध बनाए रखना चुनौतीपूर्ण लगता है, तो उसके जवाब में डॉक्टर Jaishankar ने कहा कि भारत को यह सवाल करना चाहिए कि क्या उसे कुछ देशों के साथ कोई संबंध बनाए भी रखना चाहिए क्या। उन्होंने कहा, एक हमारा पड़ोसी देश ही है, आइए हमें ईमानदार होकर सोचें। एक देश जो बहुत बहुत कठिन है वह pakistan है और इसके लिए हमें सिर्फ आत्मनिरीक्षण करना चाहिए कि ऐसा क्यों है। इसकी एक वजह हम खुद हैं। उन्होंने कहा कि अगर भारत शुरुआत से ही स्पष्ट होता कि pakistan आतंकवाद में लिप्त है और भारत को जिसे किसी भी परिस्थिति में बर्दाश्त नहीं करना चाहिए, तो देश की नीति बहुत अलग होती। विदेश मंत्री ने कहा, 2014 में मोदी जी आए, लेकिन यह समस्या यानी कि आतंकवाद 2014 में शुरू नहीं हुई। इसकी शुरुआत मुंबई हमले से नहीं हुई। इस समस्या का जन्म 1947 में हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में पहले लोग यानी कि आक्रांता कश्मीर आए, उन्होंने कश्मीर पर हमला किया। यह आतंकवादी घटना ही थी। वे गांवों और कस्बों को जला रहे थे। ये लोग pakistan के उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत के आदिवासी थे। हमने सेना भेजी और कश्मीर का एकीकरण हुआ। उन्होंने कहा, जब भारतीय सेना कार्रवाई कर रही थी, हम बीच में रुक गए और संयुक्त राष्ट्र में जाकर उल्लेख किया कि हमला आतंकवाद के बजाय आदिवासी आक्रमणकारियों द्वारा किया गया था। इस बात से आतंकवाद को एक वैधता सी मिल गई। इसे इस तरह से बताया गया जैसे ये हमला सही था। उन्होंने कहा कि 1965 के भारत पाक युद्ध में pakistan ने सबसे पहले घुसपैठियों को तोड़फोड़ के लिए भेजा था। उन्होंने कहा, आतंकवाद के बारे में हमें अपने मन में बहुत स्पष्ट होना होगा। किसी भी परिस्थिति में किसी भी पड़ोसी या किसी ऐसे व्यक्ति से आतंकवादी गतिविधि स्वीकार्य नहीं है जो आपको बातचीत की मेज पर बैठने के लिए मजबूर करने के लिए आतंकवाद का इस्तेमाल करता हो। इसे कभी भी स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा, एक बदलाव आतंकवाद को लेकर है। 26/11 के मुंबई हमले के बाद देश में एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं था जिसने महसूस किया हो कि हमें हमले का जवाब नहीं देना चाहिए था। देश में हर किसी ने इसे महसूस किया। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।